हाँ नमस्कार भैया।
नमस्कार भाई।
ये ये क्या कर रहे हैं, क्या चीज़ है?
ये लौकी है भाई।
अच्छा, ये क्या हिसाब चल रही है यहाँ?
यहाँ चल रही है दस रुपये
दस रुपये कित क्या किलो?
किलो।
अच्छा, ये तो बड़ा सस्ती है।
हम्म सस्ती।
हमारे उधर लखनऊ वगैरह में तो ये चालीस पचास रुपये चल रही है।
अच्छा।
हम्म तो ये कितना कितना होगा इस टाइम पूरा?
एक थैली में वज़न होगा तीस किलो।
तीस किलो।
तीस बत्तीस।
तो पूरा ये कितना माल है जब?
ये माल हो जाएगा छः सात
अभी तो क्वार्टर में पहुँच
ये देखिए दोस्तों, पूरी लौकियाँ का बंडल लगा हुआ है दोस्तों। ये भैया हमारे ये सब लौकियाँ पैक कर रहे हैं। ये ये मंडी जाएगी है?
हम्म मंडी जाएगी।
अच्छा, तो ये देखिए मंडी में दस रुपए किलो के हिसाब से लौकी बेची जा रही है। देख, अब खुद सोच लीजिए किसान को कितनी कम उपज मिलती है उसकी आय का। ये बड़ी बेशर्मी वाली बात है। शहरों में इसको चार गुना ज़्यादा पैसा वसूला जाता है और किसानों को उसको सिर्फ दस रुपये मिल रहा है। देखिए कितनी ज़्यादा ख़राब बात है। अब देखिए लौकी का क्वालिटी देखिए आप, शहरों में ऐसी क्वालिटी भी नहीं मिलेगी और आपको चार गुना दाम भी ज़्यादा देना पड़ेगा। और ये देखिए पूरा पैकिंग वगैरह एकदम बेहतरीन कर रहे हैं भैया यहाँ पर बैठे। और आप लौकियों का कलर देखिए कितना बेहतरीन कलर चल रहा है। मैं आपको और दिखाता हूँ। ये भैया ये जो लगा हुआ पूरा प्लांट ये सब लौकी का है।
हाँ लौकी का प्लांट।
पूरा लो।
ये देखिए भैया पूरा लौकी का पूरा प्लांट यहाँ पर पूरा लगा हुआ है।
आगे बढ़ के बनाऊँ आगे बढ़
अभी मैं आपको और दिखाता हूँ। ये सब पूरा देखिए आप लौकियों का लगा हुआ है, सब पूरा लौकियों का। देखिए कितने बेहतरीन तरीके से कितनी मेहनत लगती है इसके अंदर,
अंदर कोई मोटी हो ऐसी।
कितनी मेहनत वाला काम है। किसानों, किसान लोग कितनी मेहनत करते हैं। ये देखिए पूरा उधर तक आपका पूरा लौकियाँ ही लौकियाँ हैं। आप देख सकते हैं कितनी मतलब मेहनत का काम है ये। यहाँ पर ये आप देख सकते हैं ये जो लगाया हुआ है डेंजर का, ताकि कोई पशु पक्षी वगैरह आकर के इसको ख़राब ना करें, वो डर के मारे भाग जाएं यहाँ से। तो ये अपने आप में काफ़ी ज़्यादा मेहनत का काम है और कितना अच्छा लग रहा है जो इन्होंने बनाया हुआ पूरा सिस्टम। तार के बल पर सारी बेल को टांगा हुआ है, लौकियाँ जो टांगी हुई हैं इन्होंने। आप सभी जानते हैं लौकियाँ जो होती हैं वो पेट के लिए कितनी अच्छी होती है, हल्की होती है खाने के लिए। और ये देखिए अब जा रहे हैं लौकी लेने ये सब भैया दोनों लोग। चलिए हम भी चलते हैं, देखते हैं क्या करते हैं वहाँ जा कर के। आज मैं आपको विलेज की लाइफस्टाइल दिखाऊंगा कि विलेज में कैसे काम किया जाता है।
दोस्तों, खेती का काम इतना आसान नहीं है। हम लोग बड़े मज़े से सब सब्जी वब्जी खा लेते हैं घर पे पका करके, लेकिन उसके पीछे जो है वो बड़ी मेहनत का काम है। आज हम उससे आपको रूबरू करवा रहे हैं। ये देखिए कितना मतलब लंबा एरिया में ये आपकी बेल होगी। तो भैया ये कितने पूरा एरिया में होगी, कुछ बता सकते हैं? डेढ़ एकड़। ये दोस्तों डेढ़ एकड़ में फैला हुआ है पूरा, ये इनका लौकी का है। ये है, मैं आज अपने
आप यहाँ पे लगाइए वो लौकी लगती है।
फैमिली के यहाँ, फैमिली में आया हुआ हूँ विलेज में, तो वहाँ पर मुझे ये देखने को मिला, तो मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ ये मैं शेयर करता हूँ। तो ये काफ़ी मेरे को अच्छा लग रहा है, ये मतलब देखने में कितना प्यारा लग रहा है, एकदम ग्रीन ग्रीन सा। तो आप देख सकते हैं वो भैया लोग जा रहे हैं उधर लौकी का पूरा माल और भी जो है उनके पास वो इकट्ठा करके लाएंगे और फिर ये सब इकट्ठा करके मंडी में बेचेंगे। आपको मैं दिखाता हूँ, ये देखिए लौकी में जो ये फूल उगा हुआ है, ये देखिए, ये देखिए फूल उगा हुआ है, देख रहे हैं। तो बड़ा ही प्यारा नज़ारा है ये। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, दिखाइएगा उनको भी कि लौकी की बेल जो होती है वो कैसे लगती है। ये पूरा तारों के बल पर उसको उगाया हुआ है, तो बड़ा ही अच्छा है। तो फिर मिलेंगे दोस्तों इसी तरीके के एक नए वीडियो में। तो तब तक के लिए हैव अ नाइस डे, अपना ख्याल रखिए।